प्रेमचंद्र यादव और सत्य प्रकाश दुबे के बीच दुश्मनी और उसके बाद 5 Brahman परिवार के तो एक खुद जो प्रेमचंद्र यादव है यानी कि Prem Yadav, वो 6 लोग खत्म हो गए। अब दो जमीन की कहानी निकलकर सामने आई है। बताया जाता है कि 2014 में जब प्रधानी प्रेमचंद्र यादव के घर में थी, तब उस वक्त पर 1 करोड़ 30 लाख रुपए का जमीन, जो सरकारी दाम से 1 करोड़ 30 लाख उसका रेट था, उस जमीन को मात्र 21 लाख रुपए में लिखवा लिया गया, जो दस्तावेज पर अंकित है, दस्तावेज पर जो लिखा गया है। अब आगे आपको इस जमीन की कहानी बताएंगे जो विवाद का जड़ बना। और एक और गांव है वहां पर केहुनिया गांव, वहां पर भी अमर उजाला ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि 50 लाख रुपए की 50 कट्ठा जमीन को मात्र 11 लाख में लिखवा लिया गया। और इसी को लेकर विवाद था और विवाद का परिणाम क्या निकला तो वो हर कोई जानता है। दो जमीन की कहानी आपको हम सुनाएंगे, जिसको दोनों को अगर आप एक साथ मिला लेंगे तो यह 1.5 करोड़ के आंकड़े को पार कर जाता है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। Prem Yadav उर्फ प्रेमचंद्र यादव। अब Prem Yadav उस गांव के, उस इलाके के जाने माने व्यक्ति थे, पैसा से, रुपया से, हर चीज से। अब Prem Yadav के घर में प्रधानी थी। अब एक कहानी सुनिए। सबसे पहले बताया जाता है कि सरकारी जमीन, सरकारी रेट के हिसाब से एक जमीन का रेट होता है 1 करोड़ 30 लाख रुपया, लेकिन उस जमीन को सत्य प्रकाश दुबे के भाई से Prem Yadav लिखवाते हैं 21 लाख रुपया में, जो दस्तावेज पर अंकित है। अब इसकी कहानी में है कि 7 जुलाई 2014 को निबंधक कार्यालय में ये लोग गए थे जमीन लिखवाने। उस वक्त पर रजिस्ट्रार थे वहां पर वाल्मीकि तिवारी। रजिस्ट्रार वाल्मीकि तिवारी ने क्या कहा, तो उन्होंने कहा कि जो विक्रेता है उसके खाते में जमीन जो रुपया वगैरह होता है, कुछ नियम होता है, वो रुपया तुम लोग अच्छे से नहीं दर्शा पा रहे हो, खाते में रुपया नहीं है, इसलिए हम बैनामा नहीं करेंगे। और बैनामा वहां पर रोक दिया गया। उस वक्त पर समाजवादी पार्टी की सरकार थी, Prem Yadav, प्रेमचंद्र यादव नेता आदमी थे। कहा जाता है, अमर उजाला ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि समाजवादी पार्टी के नेताओं से दबाव बनवाया गया, लेकिन रजिस्ट्रार जो थे वाल्मीकि तिवारी, उन्होंने मना कर दिया। तब उसके बाद वहां पर एक पकड़ी बाजार है, चौराहा, छोटा सा बाजार, वहां के एक बैंक में ज्ञान प्रकाश, जो सत्य प्रकाश दुबे के भाई हैं, उनके नाम पर खाता खुलवाया गया, उसमें 10 लाख रुपया डाला गया। और उसी रिपोर्ट में जिक्र है कि बैनामा होने के बाद वो 10 लाख रुपया वापस से प्रेम यादव के खाते में ट्रांसफर हो गया, कुछ पैसा कैश निकाल लिया गया। अब इसको लेकर जांच पड़ताल चल रही है। एक और जमीन केहुनिया गांव की है। केहुनिया गांव में बताया जाता है कि तीनों भाइयों का हिस्सा था, जो Brahman परिवार के तीनों भाई थे, सत्य प्रकाश दुबे, ज्ञान प्रकाश दुबे और एक और भाई। अब वहीं पर जो एक भाई का हिस्सा होता है, उस एक भाई का हिस्सा प्रेम यादव लिखवाने की कोशिश करते हैं। कहा जाता है कि लगभग 50 लाख उसका दाम हुआ, रेट हुआ था उस वक्त पर, लेकिन 11 लाख रुपया में लिखवाया गया और अब तक उस जमीन का खारिज दाखिल नहीं हो पाया, क्योंकि खारिज दाखिल विवाद के बाद अटक गया। अब प्रेम यादव उर्फ प्रेमचंद्र यादव जो इस दुनिया में नहीं है, उन्होंने जिन जमीनों को लिखवाया, कैसे लिखवाया, उस वक्त पर क्या क्या किया गया, इन तमाम चीजों को लेकर जांच पड़ताल चल रही है। और कहा जा रहा है कि अवैध तरीके से या गलत तरीके से जो हुआ है वो तो बिल्कुल नहीं रहने वाला, बल्कि उस पर तो कार्रवाई होकर रहेगी। अमर उजाला ने इसके बारे में बड़ी अच्छी रिपोर्ट प्रकाशित की थी। हमने रिपोर्ट में जमीन के बारे में सारी जानकारी पढ़ी, हमने जानकारी आप तक पहुंचा दी है। आपकी क्या इस पर राय है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी Deoria के इस मुद्दे से जुड़ा हुआ और अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।